हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरा नाम है सुनील और आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज का टॉपिक बहुत ही खास होने वाला है, तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, क्योंकि बहुत दिनों बाद मैं वीडियो बना रहा हूं और आप लोग के लिए ही बना रहा हूं। तो आज हम बात करेंगे कि हम सैंपल कैसे तैयार करें, क्योंकि लोगों का डिमांड ये होता है, लोगों का कहना ये होता है कि हम सर मार्केट जाते हैं लेकिन हमें रिस्पॉन्स नहीं मिलता है, मार्केट में वैल्यू नहीं मिलता है। मार्केट में लोग बोलते हैं कि आपका जो माल है वो कड़क नहीं है, टाइट नहीं है। तो वो सॉफ्ट क्यों होता है और आपको कैसे सैंपल बनाना है, वो सारी इन्फॉर्मेशन हम आज आपको इस वीडियो के माध्यम से देने वाले हैं। तो इसलिए वीडियो में एंड तक ज़रूर बने रहें। और यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें, ताकि जब भी इस तरह का वीडियो अपलोड करें वो सबसे पहले आप तक पहुँचे, क्योंकि इस तरह का नॉलेजेबल वीडियो आपको हर चैनल पे नहीं मिलेगा। और आज हम लेट हो गए वीडियो बनाने में, तो पीछे हम चार पाँच दिन से वीडियो नहीं डाले थे। क्यों? क्योंकि मेरे पास काम बहुत ज़्यादा चल रहा था, डे नाइट चल रहा था, इसलिए समय बिल्कुल नहीं मिला था। आज हम बिल्कुल रिलैक्स हो गए हैं, क्योंकि आज मेरा जितना भी पेंडिंग ऑर्डर था वो सारा चला गया है और वो उसका वीडियो हम नहीं बना पाए कि ताकि आप लोगों को दिखा सके। पेंडिंग ऑर्डर चला गया, जो भी माल अभी आप देख रहे हैं बनता हुआ, ये डे नाइट इसमें चल रहा था, रात में भी चल रहा था, दिन में भी चल रहा था, सुबह चार बजे छः बजे हम चला रहे थे आकर के, तो इसलिए वीडियो आप लोग को नहीं दे पाए। अब दुआ करते हैं हम आप सबसे कि आप लोग का भी ऐसे ही काम चले, इसीलिए हम आप लोग को इस तरह का वीडियो दे रहे हैं, क्योंकि ये प्रॉब्लम जो ये मुसीबत है बहुत लोगों के साथ आता है सैंपल वाला, और कुछ लोग अभी लेटेस्ट मेरे पास आकर के ये बात बताए हैं, इसलिए हम इस तरह का वीडियो आपको इस चैनल पे दे रहे हैं। तो इसमें प्रॉब्लम क्या होता है कि इसमें आपको जब भी आप मार्केट में जाते हैं तो आपका दुकानदार, आप मान लो आप मार्केट में गए सारा सैंपल लेकर के, तो हर दुकानदार आपका प्रोडक्ट जो होता है, पीस जो होता है, खोल खोल के निकाल के देखता है, फिर उसको आप पैक करते हैं। तो उस तरह से देखने की वजह से आपका जो सैंपल होता है वो सॉफ्ट हो जाता है, क्योंकि बार बार पन्नी में से निकलेगा, अंदर जाएगा, बहुत लोगों के हाथ में जाएगा, तो सबके हाथ में नमी होता है और वो फिर प्लेट में दोना में लगता है, तो वो जो सैंपल होता है वो बिल्कुल सॉफ्ट हो जाता है। उस वजह से मार्केट में आपका वैल्यू कम हो जाता है, क्योंकि लोग जो भी खोलेंगे वो देखेंगे, वो बोलेंगे कि नहीं आपका सैंपल जो है बहुत ही सॉफ्ट बना हुआ, और आप इस चीज़ पर ध्यान देते नहीं हो कि ये सॉफ्ट आखिर हुआ क्यों सैंपल, क्योंकि जब आप लेकर जाते होंगे तो आपको ठीक लगता होगा, वहाँ जाने के बाद आपको भी लगता होगा हाँ यार ये तो सही में है। तो ये ऐसा क्यों होता है? जितना बार वो खुलेगा उतना बार आपको वो जो है प्रॉब्लम आएगा और लूज होगा माल। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, सैंपल कैसे तैयार करना होगा, आज हम इसी विषय पर चर्चा करेंगे डिटेल से।
और ये जो बेसिक जानकारी है वो हर कोई नहीं देता है, इसलिए वीडियो को लाइक ज़रूर करें, क्योंकि आप लोग के लिए ही ये वीडियो हम बनाते हैं। इसमें मेरा कोई प्रॉफिट नहीं है। अगर आप सैंपल बनाते हो अच्छे से, मार्केट जाते हो अच्छे से, अगर पार्टी आपका आता है तो आपका माल बिकेगा, मेरा क्या बेनिफिट है इसमें? कुछ नहीं है। हम सिर्फ आप लोग के लिए करते हैं और आप लोग के लिए ही ये वीडियो बनाते भी हैं। तो जब भी आप सैंपल रेडी करते हैं या जब भी आप मार्केट जाने की तैयारी करते हैं, तो जब आप मार्केट जा रहे हैं, एक तो कि आप ताज़ा सैंपल लेके चले, उसके बाद सैंपल बनाने की तैयारी कैसे करना है, कैसे उसको सैंपल बनाया जाए। आप मान लो अगर आप दस दस पीस का पैकेट में लेके जा रहे हो या बीस पीस पैकेट में जा रहे हो, तो आप मशीन को फुल हीट करके, इतना भी हीट नहीं कि प्लेट जल जाए, मतलब आपको लगे कि हमें प्लेट अच्छा से निकल रहा है, और मशीन को, मशीन का जो पंखा है उसको बंद कर देना है और एक एक पीस मशीन को रोक रोक के चलाना है। जैसे एक पीस आप डाई में काटे तो एक कुछ सेकंड के लिए, एक दो सेकंड के लिए मशीन को रोक दें, उसके बाद फिर उसको ऑन करें। वैसे करके दस बीस पीस हर आइटम का निकाल के पन्नी में पैक कर लें। उस तरह से करने से क्या होता है कि जो माल है वो हार्ड होता है। और सैंपल में जब भी आप बनाते हो, पन्नी में पैक करते हो, तो याद रहे कि गरम गरम पन्नी में पैक कर देना है, उसको बार बार चेक नहीं करना। उसको जैसे ही आप निकाले हो वैसे ही आपको पन्नी में पैक कर दो और पन्नी में पैक करके उसको फिर आप लेकर के मार्केट में जाओ। उसके बाद आपको मार्केट को कन्वेंस कैसे करना है ये हम आपको बताते हैं। वीडियो को आप लाइक करते रहो, आपके लिए ये वीडियो चल रहा है, बहुत ही इंपॉर्टेंट बात हम आपको बताने वाले हैं। तो जैसे ही आप सैंपल लेकर के मार्केट में जाते हो, जिस तरह से हम बताए उस तरह से, उसके बाद भी सॉफ्ट होता है, तो आपको एक तरह से जो माइंड में है बात को बिठाना है और कस्टमर को वही चीज़ दोहराना है। जब भी कोई कस्टमर आपको बोले कि आपका माल जो है सॉफ्ट है या फिर आपका बहुत ही मुलायम है, तो आपको उनको यही बात बताना है कि सर जो सामान है वो हमारा ठीक है, जो हम प्रोडक्ट लेकर के आए हैं, जो मेरा प्लेट है वो ठीक है, इतना ही आपको ये आपको लग रहा है कि सॉफ्ट है तो इसका कारण क्या है हम आपको बताते हैं। जब हम उसको बनाते हैं और पैक करते हैं, उस टाइम आप आकर के मेरी फैक्ट्री में या मेरे घर पे या मेरे मशीन के पास आप विजिट कर लो, चेक कर लो कि अच्छा है या नहीं है, फिर आप मेरे को कहना। क्या होता है कि जब भी हम मार्केट में निकलते हैं सैंपल को लेके, तो बहुत लोग इसको देखते हैं, तो बहुत लोग उसको निकालते हैं, पन्नी में डालते हैं, इस वजह से वो सॉफ्ट हो जाता है। तो इसलिए आपको इसके लिए घबराने की जरूरत नहीं है। जब भी मेरा माल आपके पास आएगा, जब भी आप मेरे को ऑर्डर दोगे, मैं आपको मस्त और बढ़िया माल बना के दूंगा, ये मेरा विश्वास आप रखो। और आप चेक कर लेना जब मैं आपको लेकर के आऊँगा प्लेट, तो कि ये वाला प्लेट जैसा है वैसा वो वाला आपको है या नहीं है। इससे बेटर ही आएगा, इससे लो क्वालिटी में नहीं आएगा, क्योंकि वो जो हम बनाएंगे तो वो सारा आपके पास आएगा, कितना आप उठा के चेक करोगे। और ये जो हम लेकर के आए हैं ये एक पैकेट में बहुत लोग चेक करते हैं, तो इसलिए ये सॉफ्ट हो जाता है। इस तरह से पार्टी को आपको कन्विंस करना होगा।
तो उम्मीद करता हूँ कि आपको इस वीडियो से कुछ न कुछ सीखने को मिला होगा। और यदि ये वीडियो पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ ही बेल आइकन।